दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम mobile या laptop खरीदना चाहते हैं लेकिन वो महंगे होते हैं, इसलिए हम सोचते हैं कि क्यों ना हम उस mobile को या laptop को या कोई और सामान को किस्तों पर खरीद लें। लेकिन online सामान को किस्तों पर खरीदने के लिए आपको credit card की आवश्यकता होती है और credit card हमारे पास नहीं होता है। credit card बनवाने के लिए भी 100 झंझट होते हैं, ये आईडी लेके आओ, ये डॉक्यूमेंट लेके आओ, आपका क्रेडिट स्कोर कैसा है और आपको उसमें एनुअल फी भी देनी पड़ती है। तो ऐसे में बहुत लोग credit card नहीं बनवाना चाहते हैं। तो आप किस तरह से mobile फ़ोन, laptop या फिर कोई और सामान online वेबसाइट से, जो कि बहुत मशहूर वेबसाइट से, उनसे खरीद सकते हैं, वो भी किस्तों पर। तो इस वीडियो में आपको इसी बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं बताता हूं कि आप कहां कहां से इसकी शॉपिंग कर सकते हैं। दोस्तों जो मेजर शॉपिंग साइट्स हैं, बड़ी बड़ी वेबसाइट जो Amazon, Flipkart, Myntra, Jabong, Cleartrip, इस तरह की बहुत सारी वेबसाइट से आप online शॉपिंग कर सकते हैं किस्तों पर। इसके लिए आपको एक वेबसाइट पर जाना होता है जिसका नाम है zestmoney.in। तो आप कैसे इस पर रजिस्टर कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
रजिस्टर करने के लिए आपको zestmoney.in पे जाना है। आप चेक क्रेडिट लिमिट पे क्लिक कर सकते हैं या फिर आप लॉगिन के थ्रू जा करके साइन अप का ऑप्शन वहाँ पे आ जाता है, तो वहाँ से भी आप साइन अप कर सकते हैं। mobile नंबर और ईमेल एड्रेस डालना होगा आपको यहाँ पे, और आपके mobile नंबर पे एक OTP आएगा, वो OTP आपको डाल के फिर से उसको वेरीफाई करा देना है। जब वो वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद आपको अपना नाम जो पैन कार्ड पे है, gender, date of birth, Aadhaar card, PAN card और आपका जो करंट एड्रेस है वो चीज़ें डाल के आपको यहाँ पे आगे बढ़ जाना है। आगे बढ़ने के बाद में आपको पूछा जाएगा कि आप कहाँ पे काम करते हैं, जॉब क्या करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, जो भी आपकी डिटेल्स है आप भर दें वहाँ पे। उसके बाद जब आप आगे चले जाएंगे तो आपको 3 मंथ का आपके बैंक का स्टेटमेंट पूछा जाएगा अपलोड करने के लिए। तो आप अपलोड कर दें या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू यहाँ पे वेरीफाई कराते हैं। नेट बैंकिंग से ना करें क्योंकि वो ज़्यादा सेफ नहीं है। आप फिजिकली अपलोड करते हैं PDF file को, वहाँ पे PDF file आपकी अपलोड हो जाएगी। उसके बाद आपको एक ID proof submit करना है और एक एड्रेस प्रूफ। तो ID proof के लिए पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं जिसको कि आपको PDF में अपलोड करना रहेगा। और एड्रेस प्रूफ के लिए भी आप जो है आधार कार्ड का इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। तो आपको ये अपलोड करना रहेगा PDF file में। आप पहले से ये फाइल को तैयार रखें अपने पास ताकि आप टाइम पे इसको अपलोड कर पाएँ। आप कंप्यूटर में खोल सकते हैं ये वेबसाइट या फिर आप अपने mobile में भी खोल सकते हैं, कोई ज़्यादा कठिन काम नहीं है। तो ये सिर्फ आप करेंगे, इसके बाद में आपकी स्टेटस चेक करेंगे और आपको बोलेंगे कि 24 आवर के बाद में आपको बताएंगे कि आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव हुआ कि रिजेक्ट हुआ। 24 आवर्स में आपको एक SMS या मेल आ जाएगा कि आपको कितनी क्रेडिट लिमिट मिली है। मुझे 18,000 क्रेडिट लिमिट इन्होंने दी है, मैं 18,000 तक की शॉपिंग कर सकता हूँ और मेरा अप्रूव हो चुका है।
तो आपका एप्लीकेशन अप्रूव होने के बाद में आपको एक लिमिट मिल जाती है कि आपको 20,000, 15,000, वो आपके डिपेंड करती है कि आप कितनी सैलरी वहाँ पर डाल रहे हैं और वो आपको कितनी लिमिट देना चाह रहे हैं, या फिर आप किस तरह का काम करते हैं, आप उनका पेमेंट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, उस बेसिस पे वो आपको लिमिट को दे देते हैं। उसके बाद में वहाँ पे जब आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे एक ऑप्शन आता है कि आपको कहाँ से क्या खरीदना है। तो आपको वहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट दिख जाती है कि आप कौन सी वेबसाइट से कितने रुपए का सामान खरीदना चाहते हैं। तो आपको वहाँ पे पहले उस आइटम का नाम लिखना होता है और वो कितने रुपए का है, एग्जैक्ट अमाउंट आप उसका वहाँ पे बता दीजिए कि वो इतने रुपए में आपको खरीदना है। उसके बाद जब आप आगे बढ़ जाएंगे तो आपको पूछा जाएगा कि आप कितने टाइम में किस्तों को भरना चाहते हैं। 3 मंथ और 6 मंथ की जो EMI है वो जो है बिल्कुल interest free है। आपका जितने का अमाउंट है टोटल करके उतना ही होता है। उसके बाद की आप EMI करेंगे 12 मंथ की या 18 मंथ की या 24 मंथ की, उसमें जो है आपको interest देना पड़ जाएगा। interest बहुत ही मिनिमल होता है, आप चाहें तो ज़्यादा दिन के लिए भी कर सकते हैं। तो आपको वहाँ से एक कूपन कोड या वाउचर कोड जनरेट हो जाएगा। आप जब भी Amazon Flipkart पर जाएंगे उस वाउचर कोड को डालेंगे तो आप वो आइटम को purchase वहाँ से कर पाएंगे। अब बात आती है कि आप किस तरह से रीपेमेंट करेंगे zestmoney.in को। तो दोस्तों इनको रीपेमेंट करने के लिए आपको जब भी आप वाउचर कोड जनरेट कर रहे हैं वहीं पे पहले आपको वो जानकारी देनी पड़ेगी कि आप किस तरह से रीपेमेंट करेंगे। रीपेमेंट करने के लिए इनका एक तरीका है कि आपको वहाँ पे बैंक अकाउंट की डिटेल देनी पड़ेगी और आपको NOCH करके ऐसा कुछ फॉर्म है वो वहाँ पे आपको साइन करना पड़ेगा। साइन आपको करने के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा। आप जब भी अपनी बैंक की डिटेल डालेंगे आप वहाँ पे कंफर्म करेंगे उनके टर्म्स एंड कंडीशन को कि आपको इस तारीख को आपके अकाउंट से स्वतः पैसा काट लिया जाएगा या फिर ऑटोमेटिकली जब भी आपके अकाउंट में पैसे होंगे उस महीने की उस डेट को तो वो काट लिए जाएंगे। हर महीने आपका kist के रूप में ही कटेगा। जैसे कि आपने कूपन कोड को जनरेट करते टाइम पे वहाँ पे जितने मंथ लिए उस हिसाब से आपकी EMI हर मंथ को काट ली जाएगी। तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा, उसका आपको प्रिंट निकाल के साइन करना है आपको, और साइन करने के बाद में आप उसको फिर से अपलोड कर देंगे। तो इस तरह से वो आपका रीपेमेंट ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से कर देंगे। ये एकदम सेफ है, ऐसा नहीं कि आपके ऑटोमेटिकली पैसे कटते जा रहे हैं, आपकी उतनी ही EMI कटेगी जितना कि आपको बोला गया है। इसके अलावा आप NOCH वाला फॉर्म जो है साइन नहीं करना चाहते तो आप आधार कार्ड से भी ई सिग्नेचर कर सकते हैं। इसके लिए आपके फ़ोन पे एक OTP आएगा जो आपका आधार कार्ड नंबर है, आप उस डाल देंगे, आपका उस तरह से बैंक से ऑटोमेटिकली आपकी EMI कटना शुरू हो जाएगी। अगर आप लोग इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, एकदम सेफ भी है। लेकिन अगर आपके पास कोई भी काम नहीं है या जॉब नहीं है तो फिर आप ये चीज़ नहीं कर पाएंगे। हालांकि आप भले ही स्टूडेंट हैं जो भी हैं, लेकिन आपके बैंक अकाउंट में जो समरी है उसमें कुछ दिखाया जाना चाहिए कि आपको आ रहा है, पार्ट टाइम जॉब से आ रहा है या फिर आपका कोई अपना बिजनेस है वहाँ से पैसा आ रहा है, इसलिए वो 3 मंथ का स्टेटमेंट आपसे मांगते हैं। आप चाहें तो अपने घर वालों के नाम पर ये कर सकते हैं, लेकिन उनकी परमिशन के साथ में। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मैं मिलूंगा आपसे अपने आने वाले किसी दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहें और सीखते रहें कोई नई टेक्निक।